Good morning students. In this lecture we are going to discuss exercise 2.2. We are already discussed previous in previous lecture uh, introduction of polynomial and exercise 2.1. So आप पिछली लेक्चर में पढ़ चुके हैं कि टर्म क्या होता है, पॉलिनोमियल क्या होता है, मोनोमियल, बायोनोमियल, ट्राइनोमियल, ये सब क्या होते हैं, डिग्री क्या होती है पॉलिनोमियल की और पॉलीनोमियल के कितने प्रकार होते हैं, यह आप पढ़ चुके हैं और इसके क्वेश्चन आप कर चुके हैं Exercise-2.1 में। अब हम Exercise-2.2 स्टार्ट कर रहे हैं। इसके जो क्वेश्चन है इसको हम पार्ट में डिवाइड डिवाइड किया है। ये पार्ट इसका फर्स्ट है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, find the value of polynomial five x minus four x square plus three at x is equal to zero, x is equal to minus one, x is equal to two. हमें x की ज़ीरो, माइनस वन और टू की इन वैल्यू पर हमें इस पॉलिनोमियल की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसके लिए हम लिखेंगे एट, ये हमारा क्वेश्चन होगा, फिर इसमें लिखेंगे given polynomial is, given polynomial is, हमारे ये क्या दिया है पॉलिनोमियल, गिवन पॉलिनोमियल इज हमारा पॉलिनोमियल दिया है five x minus four x square plus three. तो अब हम इसमें क्या करेंगे, x की वैल्यू को फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे at x is equal to zero. अब हमें x is equal to zero पर फाइंड करनी है, तो हम x is equal to zero लिख दिया हमने। फिर इसमें हम वैल्यू को पुट कर देंगे, x की जगह पर ज़ीरो रखेंगे, माइनस फोर ज़ीरो का होल स्क्वायर प्लस थ्री। फिर अब फाइव का हम इंटू ज़ीरो में करेंगे तो ये ज़ीरो आ जाएगा, माइनस फोर का इंटू ज़ीरो का स्क्वायर क्या हो जाएगा ज़ीरो, और फोर का ज़ीरो में इंटू करेंगे तो क्या आएगा ज़ीरो प्लस थ्री। फिर इसके बाद क्या आएगा, ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा तो ज़ीरो प्लस थ्री, तो यह इसका आंसर क्या आ जाएगा थ्री, इसका आंसर आ जाएगा। ये क्या रहा इसका answer. Okay, now move on second question. Second question is, हमें अब x की x is equal to minus one पर हमें उसी पॉलिनोमियल की वैल्यू को फाइंड करना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, पहले तो लिख लेंगे गिवन पॉलिनोमियल इज, हमने गिवन पॉलिनोमियल लिख लिया हमने कि क्या दिया है five x minus four x square plus three. अब हम वैल्यू फाइंड करेंगे at x is equal to minus one पर, तो x is equal to minus one पर इसमें हम पुट कर देंगे x की जगह पर माइनस वन, तो x minus one minus four minus one का होल स्क्वायर प्लस थ्री। अब हम फाइव का इंटू माइनस वन में करेंगे तो ये क्या आ जाएगा माइनस फाइव, माइनस ये जैसा था वैसे ही फोर, और इंटू में क्या है माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन आ जाएगा, क्योंकि Minus one into minus one, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और वन इंटू वन वन, इसलिए आ गया वन और प्लस थ्री। तो अब देखिए आप माइनस फाइव और ये फोर का इंटू वन में होगा तो क्या आएगा, minus four plus three, minus four और माइनस फाइव कितना हो जाएगा, माइनस नाइन प्लस थ्री, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, माइनस सिक्स। तो यह इसका आंसर होगा। सिमिलरली थर्ड क्वेश्चन, तो थर्ड क्वेश्चन में भी हम पहले लिख लेंगे गिवन पॉलिनोमियल इज, ओके, जो कि क्या दिया है five x minus four x square plus three. फिर हम एट पॉइंट कितने पर, x is equal to two पर हम फाइंड कर देंगे, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, five two minus four two whole square plus three, ये आ गई। फिर five into two ten minus four two square, two का स्क्वायर क्या होता है four plus three, ten minus four into four sixteen plus three. और अब हम देखिए इस टेन और थ्री को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा थर्टीन और माइनस सिक्सटीन, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस थ्री, यह आंसर होगा। ओके, तो यह था आपका फर्स्ट पार्ट, यह था फर्स्ट पार्ट और जिसमें हमने Exercise-2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन किया। इसके बाद सेकंड पार्ट में हम क्या करेंगे, Exercise-2.2 का सेकंड क्वेश्चन करेंगे। थैंक्स।